उनको कैसे मदद मिले, मैला कोई तकलिफ होती है तो उनको कैसे मदद मिले, मैला हैर्प्लाइन चालो होगा तो यह जो हमारी मैला कमीटिय हो यह उनकी जुम्मेदारी है आज प्रदानमंत्री जी ने संवेटंद के रचना किये हमारा राष्टिय अध्रक्स ने हमें कले दो दिन पहले हमारे एक मिटिंग थी उननोंने बताया कि जो पदाधिकारी होते है उनकी एक विसस जिम्मेदारी होते है पदाधिकारी सिर्फ खाली कुर्सी पे बैठने के लिए नहीं होते हैं लेकिन वो खास एक ड्रश्टी और दिसा लेकर काम करते हैं तो दिसा और ड्रश्टी क्या है तो दिसा और ड्रश्टी है हमारे अभ्यानी और योजना है हम जब संगढ़न में काम करते हैं तो हमें पार्टी में कितने योजना चल रही है कितना उभ्यान चल रहे हैं यह सभी हमें मालूम होना जाए और यह हमारी जाबदारी है कि जितनी दीतिया आ रही है दो दिन पहले ही प्रधान मंत्रे जीने दो नए फैसले लीए वन नेशन वन रेशन का अगर बहुत सारे लोग हमारे प्रधेस में माइग्रेट होके लगते हैं जादर नगर अवली दबंदीवे के ऐसा प्रधेस है कि जिसमें पचास प्रधेस से ज्यादा लोग अन्या प्रधेस हो साय होगा तो अगर आपके रेसंकार कहीं अन्या प्रदेश के हैं, पाउजिल आपको रेसं यहां मिले, तो यह वन रेसं, वन रेसंकार इस तरह का अभियान चल रहा है, तो हमारी जिम्मेदारी हम लोगों के बीच में लेके जाए, अज नेसल एजियोकुशन पॉलिसी, 1986 पर बनी थी, अतीस साल तक किसी ने उसको उपर नहीं सोचा, प्रदान मंद्री जी ने उसको पर सोचा और नई नेसल एजियोकुशन पॉलिसी रहे, अध पूरे दिन उन्हें उसको उपर वक्तिया दिया है, तो यह हमारी जिम्मेदारी बनते है, हम लोगों के बीच में जाए, हम लोग अधियोक करता हूं, और आप सभी को निवेजन करता हूं, कि आप आपको नियुक्त हुई है, तो सिंपल बेंग के माध्यम से आप सभी योजना और अभ्यान काई प्रस्टिक्शन वर्ग ले ले और लोगों के बीच में जाए, और महिलाओ किस तरह एमपावर्मेंट हो सक महिलाओ कैसे सुरक्सित बन सकते हैं, महिलाओ कैसे आगे आ सकते हैं, उसको उपर फ़रा दवन जिल्ला में कारिकरम चला है, यही मेरी आप से परातना है, धन्यवाद